Pre 2023 के लिए आज केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 की complete detail दोस्तों आज की इस क्लास में हम देखेंगे, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं दोस्तों केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 की complete detail. यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसका पहला जो फैक्ट है वो दोस्तों क्या बोल रहा है, देखिए केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के तहत हमारी जो भारत की उद्देशिका है वो भारतीय संविधान का अंग है ना। प्रस्तावना भारतीय संविधान का अंग है किस बात के तहत, तो केशवानंद भारती बनाम 1973 केरल राज्य के तहत, ठीक है। इसके अलावा देखिए तो दूसरा दोस्तों जो फैक्ट आता है वो क्या बोल रहा है, अनुच्छेद 368 के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है ना। किस वाद में दोस्तों ये बात सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कही गई, तो इसी केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में दोस्तों कही गई है, है ना। इसका तीसरा फैक्ट जो आता है वो क्या बोल रहा है, संविधान के मूल ढांचे में, है ना, संविधान के मूल ढांचे के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया, ये बात भी दोस्तों इसी केशवानंद में कही गई है। इसके अलावा देखिए इसका जो फोर फैक्ट आता है वो क्या बोल रहा है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य को 1973 के तहत, है ना, संविधान में ऐसा कोई संविधान संशोधन नहीं किया जाएगा जो उसके मूल ढांचे को या मूलभूत ढांचे को दोस्तों चेंज करे या बिगाड़े या दोस्तों बदले। ये भाई किस में कही गई है, ये बात भी दोस्तों केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य को 1973 में कही गई है, ठीक है। ये समझ में आ गया ना, इंपॉर्टेंट दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, है ना, कि दोस्तों संविधान में ऐसा कोई भी संशोधन नहीं किया जाएगा जो उसके मूलभूत ढांचे को दोस्तों चेंज करे, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो पांचवा फैक्ट है वो क्या बोल रहा है, मूल अधिकारों के हनन के आधार पर संविधान संशोधन को चुनौती दी जा सकती है। यदि वह संविधान संशोधन संविधान के मूल ढांचे के खिलाफ हो तो उसे अवैध भी घोषित किया जा सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों फैक्ट है, स्टार लगा लेना, है ना। और ऐसे फैक्ट दोस्तों आपको देना यूट्यूब पर दोस्तों शायद ही कहीं दोस्तों देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों ऑथेंटिक जेन्युइन एक यूनिक कंटेंट है जो आपके एग्जाम में दोस्तों आपको हूबहू देखने को मिलेगा और मेहनत से तैयार किया गया कंटेंट है दोस्तों। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य को 1973 से संबंधित है। rpsc द्वारा दोस्तों आज तक के पूछे गए सभी दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ से वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए दोस्तों इसका जो छठवां फैक्ट है वो क्या बोल रहा है कि मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार संसद को दिया गया है ना। ये बात इसी दोस्तों केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में कही गई है। और इसके अलावा देखिए मूल अधिकारों एवं नीति निर्देशक सिद्धांतों का एक ही उद्देश्य है, ये बात भी दोस्तों इसी बात में कही गई है। तो टोटल दोस्तों इसके सात फैक्ट है भाई, रट के जाना। अगर दोस्तों आपको ये क्लास अच्छी लगी तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों Q50GK पर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एक यूनिक, है ना, एक यूनिक, एक ऑथेंटिक और एक जेन्युइन कंटेंट दोस्तों देखने को मिलता है। इसके लिए दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, अगर नहीं किया तो दोस्तों कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना क्लास आपको कैसी लगी। बिल्कुल शॉर्ट्स नोट्स के रूप में दोस्तों मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के तहत दोस्तों क्या क्या दोस्तों प्रावधान किए गए हैं वो सभी दोस्तों आपको इस क्लास में देखने को मिल गए होंगे, है ना। तो दोस्तों RAS Pre 2023 के लिए एक सफिशियंट क्लास है। आज के लिए दोस्तों इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में।